मैंने सोचा कि मैं आपको एक छोटी सी कहानी बताता हूं। मैच के दूसरे दिन Rohit Sharma ने काफी अच्छा एप्लीकेशन दिखाया एज एन ओपनिंग बैट्समैन, पर क्या आपको पता है कि 2010 में उन्होंने ऑलमोस्ट टेस्ट डेब्यू अपना किया था, वो नागपुर में साउथ अफ्रीका के विरुद्ध। तभी वो आए थे as a injury backup to VVS Laxman, पर ऐसे हुआ कि वो टेस्ट डेब्यू करने ही वाले थे, but morning of the test क्या हुआ, वो इंजर्ड हो गए वार्म अप्स में और इंडियन टीम को क्या करना पड़ा, रिद्धिमान साहा जो Backup विकेट कीपर थे उन्होंने अपना टेस्ट डेब्यू किया एज अ बैट्समैन। तो धोनी भी खेले एज अ विकेट कीपर और साहा खेले just as a batsman. Rohit को रुकना पड़ा 3 साल टेस्ट डेब्यू करने के लिए, और जब उन्होंने किया उन्होंने पहले ही अपने 2 test मैचेस में 2 सेंचुरीज मारे और उसके बाद तो हमने देखा ही है कि वो एज एन ओपनिंग बैट्समैन क्या कर रहे हैं 2019 के बाद। So that was a very good story for you.